हेलो दोस्तों, welcome to SafaltaMantra. दोस्तों गुड मॉर्निंग और आज की पहली सुबह की क्लास में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली आपके लिए तीन क्लासेज आती हैं, सुबह आठ बजे, दोपहर में बारह बजे और शाम को पाँच बजे लाइव क्लास। तो ये आज सुबह की पहली क्लास है जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं संस्कृत का पूरा प्रैक्टिस सेट, जो कि आपके आने वाले यूपी टेट, सी टेट सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल चुने हुए सभी प्रकार के प्रश्न आपको इसके अंतर्गत मिलेंगे। अच्छे से सभी प्रश्नों को देखिएगा, हल करिएगा और देखते हैं कितने प्रश्न आपको आते हैं। तो एक एक क्वेश्चन को समझ कर आंसर करिएगा। तीस प्रश्नों के पूरे प्रैक्टिस सेट जो चल रहे हैं उसमें ये आप लोगों का प्रैक्टिस सेट नंबर दस है। लगभग दस प्रैक्टिस सेट आपके आ चुके हैं और सभी में इसी प्रकार के क्वेश्चंस कराए गए हैं। अच्छे से समझिएगा और आंसर करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए देखते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपके सामने, चंद्र ग्रहणम कदा भविष्यति अयम प्रश्नः। तो आपको एक वाक्य दिया गया, चंद्र ग्रहणम कदा भविष्यति, यानी कि चंद्र ग्रहण कब होगा, भविष्यत दिया गया है। इस्यति हमने आपको बताया था धातु रूप के अंतर्गत किसमें, भविष्य काल में। प्रश्न पूछा गया अयम प्रश्न है, यह प्रश्न किस प्रकार का है, भविष्यकालीन, वर्तमानकालीन, भविष्यकालीन, अनुवर्तनशील वर्तमान या फिर भूतकालीन। इससे लगा है तो आपको और कुछ सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। इसका सीधे सीधे आपका पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन जो दिया गया भविष्यकालीन, यही वाला सही हो जाएगा। इससे दिया गया भविष्यति तो भविष्यकाल से संबंधित है, बस सही हो गया। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, विहस्य इति पदे धातु अस्ति। विहस्य इति पदे, इसमें आपको धातु बताना है कौन सी होगी, त्यज, त्यक्त, तर्ज या फिर त्यज। जल्दी से बताइएगा, हलंत वाला लह रहेगा या बिना हलंत का, या त्यक्त या फिर त्रज। तो जल्दी से आंसर करिएगा, विहस्य इति पदे, विहस्य पद में क्या आपकी धातु दी गई है, जल्दी से आंसर करिए। सेकंड नंबर क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसमें देखिए आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसमें आपकी तेज धातु दी गई है, ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, तेज लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन पर, नगर स्थिता इति पदे समासः अस्ति। नगर स्थिता इस पद में कौन सा समास है, जल्दी से बताइएगा। समास टॉपिक आपका पूरा क्लियर कर दिया था। इसके बाद अभी आपको संस्कृत में समास का पूरा एक प्रैक्टिस सेट भी करा दिया है। तो अगर आपने ना देखा तो लिंक इन कुछ इंपॉर्टेंट क्लासेस के नीचे मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से देखते रहिएगा। तो इसमें देखिए नगर स्थिता, नगर में निवास करने वाला, स्थिता या स्थिता नगर का वासी, तो ये आपका बी नंबर ऑप्शन है, तत्पुरुष समास, यही सही हो जाएगा। योजक चिन्ह का लोप है बीच में, आपका कारक चिन्ह का बीच में से लोप है, योजक चिन्ह अगर होता तो वहाँ हो जाता है आपका द्वंद्व समास।
अगला फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, भोजनादि व्यवस्थाम पदे विभक्ति अस्ति। तो भोजनादि व्यवस्थाम पद आपको दिया गया है, इसमें आपको विभक्ति बतानी, तृतीया, द्वितीया, षष्ठी या फिर आपकी हो जाएगी सप्तमी। जल्दी से बताइएगा भोजनादि व्यवस्था इस पद में कौन सी विभक्ति होगी। तो दोस्तों फोर्थ नंबर क्वेश्चन का आपका सी ऑप्शन दिया गया, षष्ठी विभक्ति। भोजनादि व्यवस्था में आपकी षष्ठी विभक्ति होगी, सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला फाइव नंबर क्वेश्चन है, सोअपि पदे संधि अस्ति। सोअपि पद में कौन सी संधि है? यण संधि, विसर्ग संधि, स्वचुत्व संधि या फिर स्वर संधि, कौन सा सही हो जाएगा? फाइव नंबर क्वेश्चन का आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, जल्दी से बताइएगा। तो दोस्तों ये आपका सह प्लस अपि इस प्रकार से लिखा जाता है, तो ये आपका बन जाता है विसर्ग संधि का उदाहरण। विसर्ग के एक भी पद में अगर आपको मिल जाती है तो वहाँ हमेशा आपको विसर्ग संधि ही करना है और कुछ नहीं होगा। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला सिक्स नंबर क्वेश्चन, श्रोत्रे दिवसे आगमिष्यति आगमिष्यति उचित पदेन रिक्त स्थानम पूरयति। तो इसमें आपको देखिए यहाँ पर रिक्त स्थान बताना है, क्या भरा जाएगा, पंचमे, पंचमा, पंचमी या फिर पंचमम। यानी कि पंचम तो भरना है, लेकिन आपको बताना है कि कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया जा सकता है, उस रूप में आपको भरना है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, देखेगा तो दोस्तों पंचमे दिवसे हो जाएगा, यहाँ पर दिवसे लिखा है, इसी के आधार पर पंचमे हो जाएगा, पंचमे दिवसे आगमिष्यति, ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, यही सबसे सुइटेबल आंसर रहेगा। अगला आपका सेवन नंबर क्वेश्चन, नश्यन्ति इति अर्थे किम पद प्रयुक्तम प्रयुक्तम, यानी कि नश्यन्ति इसके अर्थ में कौन सा शब्द प्रयोग कर सकते हैं? नश्यन्ति के पद में अलो, अंग, अलंकरोति, विले, विलेपयन्ति, विभूषयन्ति या फिर क्षीयन्ते। जल्दी से बताइएगा नश्यन्ति के अर्थ में आप किसी अन्य पद का अगर प्रयोग करेंगे तो वो कौन सा पद हो सकता है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर करिए। तो दोस्तों इसका अर्थ हो जाएगा नश्यन्त की जगह क्षीयन्ते, यानी कि नष्ट हो जाना, इस प्रकार से कह सकते हैं हम लोग। डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट सभी एग्जाम्स में संधि पर आपको तीन से चार क्वेश्चंस मिलते हैं। नेक्स्ट क्लास में आपके पूरे संधि टॉपिक से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको लेकर आएंगे, तो तीनों क्लासेस को देखते जरूर रहिएगा। अगला सज्जनः इति पदस्य संधि विच्छेदः अस्ति। सज्जन पद में आपको संधि विच्छेद करना, संद, सज्जन पद का संधि विच्छेद क्या होगा। तो दोस्तों चारों ऑप्शन देखने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी एक बार देख लीजिए आप लोग कौन सा सही लग रहा है आपको। तो हमने आपको बताया था व्यंजन संधि के अंतर्गत आता है ये सत, इस प्रकार से लिखा जाता है प्लस जनः, तो ये जो आपका सत होता है, ता होता है, ये जा में परिवर्तित हो जाता है इस प्रकार से, तो आपका शब्द बन जाता है सज्जनः, यानी कि ए नंबर ऑप्शन सत प्लस जनः, अच्छा व्यक्ति, सत माने अच्छा, जनः माने व्यक्ति, तो अच्छे व्यक्ति को सज्जन कहा जाता है। तो ये इस प्रकार से इसका संधि विच्छेद होता है और ये आपका व्यंजन संधि के अंतर्गत आता है। किसका उदाहरण है? व्यंजन संधि का उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन पर, संस्कृत भाषायां कति लकार सन्ति? संस्कृत भाषा में कितने लकार होते हैं? पाँच, सात, नौ या फिर डी नंबर ऑप्शन है दस। जल्दी से बताइएगा, पूरा आपका लकार टॉपिक क्लियर कर दिया था, धातु रूप लकार ये पूरा टॉपिक बता दिया था, सभी को अच्छे से समझ में भी आया था। अगर आपने ना देखा तो पूरा धातु रूप नाम से प्लेलिस्ट नीचे वीडियो का लिंक दिया गया है, वहाँ पर जाकर उस क्लास को जरूर देखिएगा। इसके अलावा प्रत्यय टॉपिक भी क्लियर कर दिया और संस्कृत की पूरी एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, वहाँ पर आपको सभी संस्कृत की क्लासेज एक ही स्थान पर मिल जाएंगी। अच्छे से देखते रहिए और तैयारी करते रहिए। तो दोस्तों संस्कृत भाषा में कुल लकारों की संख्या जो है वो कितनी है? दस। डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, दस लकार दिए गए हैं। लेकिन दोस्तों वर्तमान समय में जो संस्कृत व्याकरण है उसमें प्रयोग किए जाने वाले जो सबसे प्रमुख लकार होते हैं वो पांच होते हैं। पांचों लकार आपको धातु रूप के अंतर्गत पढ़ा दिए गए थे, पांच लकार मुख्य रूप से आते हैं, इन्हीं के बारे में क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं टेन नंबर क्वेश्चन पर। टेन नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, देखिए जल्दी से। तो टेन नंबर क्वेश्चन है, हितम मनोहारी च दुर्लभः वचः, ये किस ग्रंथ से लिया गया है? अभी आपकी संस्कृत साहित्य पर आधारित, लौकिक साहित्य पर आधारित पचास इंपॉर्टेंट बिंदु लेकर आए थे, उसको भी जरूर देखिएगा। तो हितम मनोहारी च दुर्लभम वचः, यानी कि हित को लगे लगने वाले वचन दुर्लभ होते हैं, इस प्रकार से इसका अर्थ बनेगा। ये किससे लिया गया? हर्षचरितम, रघुवंशम, शिशुपाल वधम या फिर किरातार्जुनीयम से। तो दोस्तों इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, किरातार्जुनीयम से लिया गया है, यही सही आंसर है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आपका इलेवन नंबर है, व्याकरण में संप्रदायों की संख्या कितनी है? दो, चार, छः या फिर आठ। संस्कृत में कुल कितने संप्रदाय होते हैं? इलेवन नंबर क्वेश्चन है, जल्दी से बताइएगा। तो दोस्तों संस्कृत में कुछ कुल संप्रदायों की संख्या जो होती है छः होती है। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। कितनी होती है? छः संप्रदाय होते हैं संस्कृत व्याकरण के अंतर्गत। अगला ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, अष्टाध्यायी का पर्याय है, यानी कि अष्टाध्यायी आपका जो ग्रंथ है पाणिनि के द्वारा रचित, और इसके ये किस पर आधारित है? व्याकरण पर, शब्दानुशासन पर, शब्द विद्या पर या फिर इनमें से कोई नहीं। किसका पर्याय है? पर्याय का मतलब यही हो गया किससे संबंधित है, किसके अर्थ में अष्टाध्यायी का प्रयोग किया जाता है। तो अष्टाध्यायी बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है संस्कृत व्याकरण के अंतर्गत। अब इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा ये आपको बताना है। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन का ए नंबर, बहुत बढ़िया, संस्कृत व्याकरण के अंतर्गत आता है, तो जाहिर से आपका आंसर भी संस्कृत व्याकरण ही होगा। अभी हमने इसके अगले क्वेश्चन का आंसर पहले ही आपको दे दिया है। अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन है? Maharshi Panini. A number option आपका सही हो जाएगा। अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन है? ये हैं पाणिनि।
तो दोस्तों याद हो गया होगा पाणिनि रचनाकार है, इंपॉर्टेंट रचना। इसके साथ ही साथ आपको दोबारा बता दें दोस्तों, व्याकरण संप्रदायों की संख्या जो है ये आठ है, करेक्शन कर लीजिएगा, छः नहीं है दोस्तों। संस्कृत व्याकरण में संप्रदायों की संख्या कितनी है? डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, आठ होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। महेश्वर सूत्रों से बनने वाले मुख्य प्रत्याहार कितने हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महेश्वर सूत्रों से बनने वाले कुल प्रत्याहारों की संख्या कितनी है? अगला क्वेश्चन है, जल्दी से बताइएगा, पच्चीस है, इक्कीस है, बयालीस है या फिर चौबीस है? तो बहुत अच्छे से आपको बताया था, बयालीस बनते हैं। महेश्वर सूत्रों से कुल प्रत्याहार बनने वाले होते हैं कुल जो वो उनकी संख्या है बयालीस। अब आपको क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है, आपको बताना महेश्वर सूत्रों की संख्या कितनी है, कुल महेश्वर सूत्र संस्कृत के अंतर्गत कितने हैं। अधिक से अधिक संख्या में अपना आंसर जरूर कर दीजिएगा ताकि मुझे पूरा आपको पता लग जाए कि कितना आपकी तैयारी है। अगर कोई अन्य डाउट हो तो वो भी ज़रूर बताइएगा। बहुत अच्छे क्वेश्चन पूरे व्याख्या के साथ आपको बता रहे हैं। अगला अष्टाध्यायी की में कुल संपूर्ण सूत्र संख्या कितनी, यानी कि अष्टाध्यायी जो रचना है इनमें सूत्रों की संख्या कितनी है, जल्दी से बताइएगा। तीन हज़ार नौ सौ तिरासी, नौ हज़ार तीन सौ अड़तीस, तीन हज़ार एक सौ तिरासी या फिर तीन हज़ार नौ सौ तीस। जल्दी से बताइएगा अष्टाध्यायी द्वारा अष्टाध्यायी रचना के अंतर्गत कुल कितने सूत्र आते हैं। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, तुरंत आंसर करिए। तो ये नंबर ऑप्शन है तीन तीन हज़ार नौ सौ तिरासी, यही सही आंसर है कुल सूत्रों की संख्या। तो दोस्तों इतना आपको समझ में आ गया। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, बीच में एक दो क्वेश्चन मिस हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, रघुवंशम किसकी कृति है? बहुत इंपॉर्टेंट है, भवभूति की, शूद्रक की, विशाख दत्त की या फिर कालिदास की। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, आप सभी लोगों को मालूम होगा। रघुवंशम जो है इसमें रघुकुल के सभी राजाओं का वर्णन किया गया, कालिदास द्वारा रचित है। डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला अथ गौ गौखाय, अर्थ गौरव के लिए प्रसिद्ध कवि, अर्थ गौरवाय नाम है, अर्थ गौरवाय प्रसिद्ध अस्ति। अर्थ गौरव के लिए कौन से कवि प्रसिद्ध हैं? कालिदास जी, दंडी जी, भारव या फिर मास माघ। तो जल्दी से बताइएगा, नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है, अर्थ गौरव के लिए प्रसिद्ध कवि कौन से हैं? तो दोस्तों महाकवि भारवि जो है इनको माना जाता है अर्थ गौरव के लिए प्रसिद्ध कवि। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, काव्य प्रकाश ग्रंथ से रचनाकार अस्ति। काव्य प्रकाश ग्रंथ के रचनाकार कौन है? जल्दी से बताइएगा, भरत मुनि, कुंतक, आचार्य मम्मट या फिर श्रीहर्ष। जल्दी से काव्य प्रकाश रचना का नाम और इससे संबंधित संस्कृत साहित्य की सभी रचनाओं पर एक क्लास हम अलग से लेकर आए थे, अगर आपने ना देखी तो जरूर देखना। लगभग आपको उसमें पचास बहुत ही इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड रचनाएं याद करा दी थी, उतने में ही हर बार क्वेश्चन आ जाता है। तो सी नंबर ऑप्शन आचार्य मम्मट, ये बिल्कुल सही है, काव्य प्रकाश के रचनाकार हैं आचार्य मम्मट।
अगला है महाभारते कति पर्वाणि सन्ति। महाभारत में कुल कितने पर्व हैं? ये आपको संस्कृत साहित्य में कराया था, पंद्रह, सत्रह, सत्ताईस या फिर अठारह। तो दोस्तों महाभारत का युद्ध जो था अठारह दिन चला था, प्रत्येक दिन का एक पर्व, तो कुल पर्व हो गए अठारह। ये आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। महाभारत का जो पर्व चला था कितने दिन? अठारह दिन चला था, इसीलिए इसमें जितने दिन चला था उतने ही पर्व हैं, अठारह दिन अठारह पर्व। अगला, रामायण से प्रणेता का, रामायण के रचनाकार कौन है? तुलसीदास जी, वाल्मीकि, कालिदास या फिर महाकवि महर्षि व्यास। तो बहुत इजी क्वेश्चन है, सभी लोगों को मालूम होगा। दोस्तों रामायण के रचनाकार कौन है ये तो याद होना चाहिए सभी को, गलत मत करना। तो वो महर्षि वाल्मीकि को रामायण का प्रणेता माना जाता है। रामचरित मानस के रचनाकार तुलसीदास जी हैं। इसके बाद जो अन्य रचना है महर्षि व्यास की, वेद व्यास जी की रचना है, वो है महाभारत, ये अलग दिया गया, याद रखिएगा। अगला अष्टाध्यायी ग्रंथ संभवित संबंधित अस्ति। जो अष्टाध्यायी ग्रंथ है ये किससे संबंधित है जल्दी से बताइएगा। नाट्य शास्त्र से, काव्य शास्त्र से, अलंकार से या फिर व्याकरण से। अष्टाध्यायी पर एक क्वेश्चन और अभी आया था, बिल्कुल सेम यही क्वेश्चन था, बस थोड़ा सा अंतर कर दिया गया था। तो दोस्तों अष्टाध्यायी हमने आपको बताया संस्कृत व्याकरण का जो प्रारंभ हुआ जनक माना जाता, वो अष्टाध्यायी रचना को ही माना जाता मुख्यतः, और पाणिनि जी के द्वारा रचित है, व्याकरण से संबंधित है। डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन पर। वीथि किम अस्ति, वीथि किम अस्ति, संधि, वृंति, रूपक या फिर अभि अभिनय। तो दोस्तों वीथि किससे संबंधित है जल्दी से बताइएगा। वीथि क्या होता है? ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, रूपक के अंतर्गत आएगा। अगला, साहित्य दर्पण से रचयिता अस्ति। साहित्य दर्पण के रचनाकार कौन है? साहित्य दर्पण के जल्दी से बताइएगा, याद भी करते चलिएगा, जिनको नहीं मालूम है वो देखते रहिए और याद करते चलिए, क्योंकि एक दो नंबर आपके निश्चित पूछे जाते हैं साहित्यकारों पर आधारित, और जितने भी क्वेश्चन आपके आएंगे सभी पैटर्न के पूरे आपके क्वेश्चंस आपको कराए जा रहे हैं। पिछले लगभग दस ग्यारह प्रैक्टिस सेट आ चुके हैं, उनको भी देखिएगा और आगे की तैयारी करते रहिएगा। तो ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन का आपका देखिए कौन सा ऑप्शन सही होगा। साहित्य दर्पण के रचनाकार हैं Acharya Vishwanath, D number option सही हो जाएगा। आचार्य विश्वनाथ जी किसके हैं? साहित्य दर्पण के लेखक हैं। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, देखिए जल्दी से। निम्नलिखित शब्दालंकार अस्ति, तो इनमें से कौन सा शब्दालंकार का उदाहरण है? अलंकार के अंतर्गत आपके दो प्रकार होते हैं, शब्दा और अर्थ। अब आपको ये बताना शब्दा में कौन सा आएगा, उत्प्रेक्षा, रूपक, अनुप्रास या फिर आपका दृष्टांत। जल्दी से बताइएगा, शब्दालंकार की बात हो रही है। तो दोस्तों 26 नंबर क्वेश्चन पर पहुंच गए, और ये अनुप्रास अलंकार जो होता है ये आपका शब्दालंकार के अंतर्गत आएगा। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। जिन्होंने अलंकार रसछंद पढ़े होंगे उनको ये क्वेश्चन इजी लग रहे होंगे, समझ में आ रहे होंगे। अगला 27 नंबर क्वेश्चन, उपमानोपमान उपमेय संशय भवति, उपमेय उपमान में संशय जब हो तो वहाँ पर कौन सा अलंकार होता है, यानी कि क्लियर ना मालूम हो, संशय उत्पन्न हो रहा हो, संदेह हो, उपमा, दीपका, रूपका या फिर संदेह। तो जल्दी से बताइएगा, बहुत इजी क्वेश्चन है, समझ गए होंगे आप लोग। जहाँ पर क्लियर ना हो पा रही हो, वहाँ संदेह स्पष्ट आ रहा हो तो वहाँ पर आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इसके पहले दोस्तों आपको बता दूं कि डेली शाम को पाँच बजे लाइव क्लास होती है। आज आपकी बाल विकास की बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चंस की लाइव क्लास है, ज़रूर अच्छे से जुड़िएगा, तैयारी करिएगा। तो दोस्तों ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है, संस्कृत कति वचनः, संस्कृत में कितने वचन वचन होते हैं? इससे इजी क्वेश्चन तो नहीं हो सकता है, संस्कृत व्याकरण का मेन पहला ही टॉपिक है। तो संस्कृत में वचन एक वचन पढ़ा होगा आपने, द्विवचन पढ़ा होगा और बहुवचन पढ़ा होगा, यानी कि कुल वचन कितने हो गए, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, यानी कि तीन प्रकार हो गए। यही पूछा गया था। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन का आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला, संस्कृते कति पुरुषः अस्ति, संस्कृत में कितने पुरुष होते हैं? तो एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, ये तीन पुरुष होते हैं और आपके तीन वचन होते हैं। पुरुष कौन कौन से? एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, याद हो गए होंगे। अब अगला क्वेश्चन भी बहुत ही इजी है, इसी तरह के क्वेश्चन मेनली आपसे पूछे जाते हैं, समझिएगा। अगर उसके बाद भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग संपर्क कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं। और अगर आपको उस पूरे कंप्लीट सभी एग्जाम से रिलेटेड नोट्स चाहिए तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है इक्यानवे चालीस उनतीस डबल जीरो बावन, इस नंबर पर संपर्क करके आप लोग नोट्स को प्राप्त कर सकते हैं। पूरी प्रोसेस जो फीस की है वो आपको यहाँ पर बता दी जाएगी। अच्छे से तैयारी करिएगा, जुड़े रहिएगा। अंतिम क्वेश्चन, संस्कृत में कितने लिंग हैं? तो दोस्तों एक तो आपका हो गया पुल्लिंग, दूसरा आता है स्त्रीलिंग और तीसरा आपने पढ़ा होगा नपुंसक लिंग। तो थर्टी नंबर क्वेश्चन का आपका देखिए जल्दी से कौन सा ऑप्शन, तीन लिंग हो गए, तीन वचन होते हैं, तीन पुरुष होते हैं और तीन ही लिंग होते हैं। तीनों चीज़ें आपकी क्लियर हो गई एक साथ। इसके अलावा लकार भी आपको बता दिए थे, दस होते हैं, प्रयोग पाँच किए जाते हैं। जब क्वेश्चन आएगा कितने लकार हैं तो आपको हमेशा दस ही चूज़ करना है, याद कर लीजिएगा। आज की क्लास के थर्टी क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। पूरी संस्कृत व्याकरण जो है उससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस बनते हैं आपके सभी एग्जाम से रिलेटेड, उनको देखिएगा, समझिएगा और आंसर करिएगा। तो आज की इस क्लास में इतना ही। अगर पसंद आई हो दोस्तों आज की क्लास तो लाइक करना मत भूलें, अधिक से अधिक संख्या में शेयर कर दीजिएगा और जल्दी से जल्दी सभी लोग जुड़ करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। शाम को पाँच बजे लाइव क्लास स्टार्ट हो जाती है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं दोपहर की क्लास में, जो कि होगी पर्यावरण पर आधारित। Thank you दोस्तों।